आइए समझते हैं कि MS access में हम डेट डिफ यानी कि एज कैलकुलेशन कैसे कर सकते हैं डेट डिफ यानी डेट डिफरेंस फॉर्मूले की मदद से। तो सबसे पहले एक्सेस को ओपन करना होगा, उसको ओपन कर लें और यहाँ से एक database मेरे पास पहले से मौजूद है जिसमें ये रिकॉर्ड पहले से बना हुआ है। आप देख सकते हैं ये वो database है, ठीक है। यहाँ पर मैंने यहाँ पे डेट एंड टाइम जो होता है वो लिया हुआ है यहाँ डेटा टाइप, ठीक है। अब इसमें कैलकुलेट हमें करना है, क्रिएट पे जाएंगे, क्वेरी डिज़ाइन पे जाएंगे और यहाँ ऐड करेंगे इसको। इसके बाद यहाँ से चूंकि हमें ज़रूरत सिर्फ नेम ऑफ स्टूडेंट और डी ओ बी की है तो हम इसे ही लेते हैं, या फिर I D भी ले सकते हैं आप, आपकी इच्छा के ऊपर डिपेंड है। अब यहाँ पर जब आएंगे तो फार्मूला हमें यहाँ पे अप्लाई करना है, तो यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर करेंगे बिल्ड। बिल्ड पे क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे ये ओपन होगा और यहाँ टेबल पे आप जाइएगा और डबल क्लिक करिएगा। जैसे ही डबल क्लिक करिएगा यहाँ एज नाम का एक बॉक्स ओपन होगा, इस पे क्लिक कर देना है आपको। अब यहाँ पे जैसे ही क्लिक करिएगा ये एक बॉक्स आपके सामने ओपन होगा। ये तो यहाँ पर बिल्ट इन फंक्शन में आपको यहाँ पे डेट एंड टाइम मिलेगा, ये दिख रहा होगा आपको। यहाँ पे क्लिक करना है आपको और यहाँ डेट डिफ मिलेगा, इस पर डबल क्लिक कर दीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ ये इस तरह का ओपन होगा इंटरफेस। अब आपको यहाँ पे इसको हटा देना है, ठीक है। यहाँ पे हटा करके चूंकि हम ईयर में कैलकुलेट करेंगे, हम अभी ईयर कैलकुलेट कर रहे हैं, तो यहाँ चार बार आपको वाई लिखना है, ठीक है। चार बार क्यों लिखना है? क्योंकि उन्नीस सौ निन्यानवे नाइनटीन नाइन्टी नाइन ये कितने हैं, फोर है, इसलिए, ठीक है। यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर इसको भी हटा देंगे हम, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको आना है और टाइम आएगा और यहाँ से आपको ये आपने सेलेक्ट कर ही लिया है। तो अब यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको डी ओ बी चाहिए। हम यहाँ एज पे क्लिक करेंगे और यहाँ डी ओ बी पे क्लिक कर लेंगे, डबल क्लिक करके इसको इंसर्ट करा लेंगे यहाँ पे। और इसके बाद क्या करना है, इसके बाद हमें आ, इसके बाद हमें क्या करना है, now function का यूज़ करना है। तो ये सब चीज़ें मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे now function use कर लेते हैं। तो यहाँ पे now formula लगा दिया हमने, ठीक है। फार्मूला और फंक्शन में बहुत ही छोटा सा डिफरेंस होता है, ठीक है। तो यहाँ now formula हमने यूज़ कर लिया, ठीक है। ओके पे क्लिक किया हमने, तो यहाँ पे देखिए E X P one E X P R one लिख के आ रहा है। हम चूंकि एज कैलकुलेट कर रहे हैं तो ये हटा करके हम लिख देते हैं ए जी ई एज, ठीक है। अब बस यहाँ रन पे क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे यहाँ एज देख रहे हैं आप डिस्प्ले हो रहा है। यहाँ पर फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे मान लीजिए एक का नाम है सूरज, ठीक है, ये किसी स्टूडेंट का नाम है और इसकी जो एज है यहाँ से हम एज चूज कर लेंगे। अब सपोज कीजिए इसकी एज जो है वो है नाइनटीन नाइन्टी वन, ठीक है। इसके हिसाब से कितने ईयर का हुआ, ये ईयर केवल बताएगा, ये ईयर यानी कितने साल का हुआ। तो ये देखिए ये अट्ठाईस साल का हो गया, ठीक है। इस तरीके से आप एज कैलकुलेट कर सकते हैं। तो I hope कि ये बात समझ में आ रही होगी। अब देखिए यहाँ पे एक और लिखता हूँ मैं मैं लिखता हूँ यहाँ मीरा, ठीक है। आ, इसके बाद यहाँ पे एज डालनी है, तो जो भी एज है, ठीक है, यहाँ पे एज मैंने डाल दिया और यहाँ से ये चेंज कर देते हैं, सपोज कीजिए नाइनटीन नाइन्टी एट, ठीक है, और यहाँ पे एज अपने आप आ जाएगी इक्कीस ईयर। तो ये तरीका है एक्सप्रेशन बिल्डर का यूज़ करके, और हम फार्मूला हमने खुद से क्रिएट किया, ठीक है। आपने देखा कि फार्मूला हमने बनाया और खुद से हम एज भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि ये फ्री में सब तक पहुंच सके। Thank you for watching this video.